होमेपयति कि सारी छोटी बड़ी खबरों के लिए किजे मेरे चैनल को सबस्क्राइब सबस्क्राइब नौक पटन दवा के साथ ही साथ दबा दीजे बेल आईकन भी तो चलिए आइए जानते हैं कि आज की निउस क्या है अगर आपको और जानकारी चाहिए तो आप www.sams.co.in पर जाके देख सकते हैं चलिए आइए देख लेते हैं कि ये वेकेंसी कितने सीटों की आई है तो ये टोटल 20 सीटों की वेकेंसी है डिस्ट्रिक प्रोग्राम कॉर्डिनेटर और ये MBBS, BHMS और BMS इसे एपलाई कर सकते हैं और अगर आपके पास पब्लिक हेल्थ का मास्टर डिल है तो वो भी अच्छा है और 5 वेर एक्सपीरियंस है तो वो और बहतरी है चलिए आए देख लेते हैं कि कितना आपको पर मंत सैलरी मिलेगी तो 40,000 और एज लिमिट जो है वो 40 रखी गई है चलिए देख लेते हैं आगे और क्या क्या इसमें वेकेंसी दी गई है डिस्ट्रिक ग्रिवरेंस मैनेजर की एक पोस्ट है जिसमें भी आप अपलाई कर सक है तो चलिए आए आगे बढ़ लेते हैं और देखते हैं important notes इसमें वो ही candidate apply कर सकते हैं जिनके पास domicile certificate है और जो government of German कश्मीर की तरफ से दिया गया है तो सिदा सिदी इसमें यही है कि जो जम्मो एन कश्मीर के हैं वो ही apply कर सकते हैं आईए अब आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि जो भी application का last date है वो क्या है application का last date जो है वो 17th 8, 2021 है ग्यारा बचके 59 minute 59 second रात में यह खतम हो जाएगा इसका last date submission का जो कि 28, 2021 से fill up हो रहा है चलिया यह आगे बढ़ते हैं देख लेते हैं यहां पर और भी कुछ details यहां पर दी गई होंगी selection process कैसा होगा यही सब बताया गया है merit list बनेगा यहां पर तो जो भी जम्मुएन कश्मीर के हैं वो इसे apply जरूर करें यह बहुत अच्छा मौका है आपके पास declaration of result जो है वो सब कुछ आपको पूरा details पता चलेगा आप अगर जाएंगे website पे तब आपको पूरा detail पता चलेगा देखें यहां पर merit किस तरीकी से बनेगा वो भी आपके पूरा detail दिया गया है आईए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं यहां पर कि आपको सारी details और application form कहां आपका fill up होगा www.sams.co.in पर जाके आपका सारा details जो है आप भर दीजेगा fill up कर दीजेगा और इस तरीके से new registration, already registered पे अगर आप already registered है तो login जाएए पासवर्ट जाएए और आपको इस तरीके से खुलेगा फिर आपको जाके वहां पे अपने सारे certificates जान ले होंगे उसके बाद apply now पे जाना होगा और उसके बाद इस तरीके से सारा process complete होगा देखे personal details के बाद qualification उसके बाद experience उसके बाद local preference image and documents आपको submit करने है उसके बाद application जो है वो submit हो जाएगा यह तो थी पूरी जानकारी अगर आपको मेरे यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे like, share, comment जरूर करें और मेरी इस चैनल को subscribe जरूर करें